हेल दोस्तों श्वागत आपका मेरे यूटूब चैनल इंग्लिस सीखों में आज हम डेली सेंटेंसेस की स्रीज को कंटिन्यू करेंगे और आज आपके लिए डेली सेंटेंसेस के साथ साथ कुछ फ्रेजल बर्फ सी लेके आया हम चले दोस्तों सुरू करते हैं फहला बर्फ ह करते हैं मेसेश करते हैं मेल करते हैं तो वहां पर हम मेंचन करते हैं किसी दोस्त को जैसे हम कह सकते हैं रोहन वासिक्ट अन्हें had to miss the party यह रोहन बीमार है और हो सकता हूं पार्टी को मिस्क्रें तो प्लीज दॉन ब्रिंग कम तो आप उसे क्या करना मेंचन मत करना अगला हमारा bring on अगला phrasal verb है bring on इसका meaning है to cause something to happen यानि किसी चीज के होने का कारण usually negative और वो चीज कैसी है ज्यादा तर negative जैसे his lung cancer was brought on by years of smoking यानि कि जो उसे lung cancer होा है और किस के कारण होा है जो सालों से क्या करता था smoking करता था तो bring on का meaning हो गया किसी negative चीज के होने का कारण call on अगला phrasal verb है call on इसका meaning है to visit someone यानि किसी के पास जाना एक sentence जैसे I'll call on you tomorrow to see how you are feeling यानि कि मैं तुमारे पास कल आऊंगा यह देखने के लिए कि आप कैसा feel कर रहे हो कि कॉल अराउंड कॉल अराउंड इसका meaning है contact multiple people contact multiple people एक sentence जैसे Sam call around to find a nearby doctor यानि कि Sam ने बहुत सारे लोगों को क्या किया contact किया nearby में doctor को ढूणने के लिए come around अगला phrasal verb है come around इसका meaning है change an opinion और see a new point of view यानि किसी चीज़ के प्रती अपना opinion चैंज करना या फिर यानि कि मैंने अपना opinion चैंज किया है जब से मैंने क्या किया फ्राइट क्लामेरी को ट्राइ किया तो come around का meaning क्या हो गया change an opinion नंगे पैर मत चलो हमारा फेला सेंटेंसास का नंगे पैर मत चलो don't walk barefoot don't walk barefoot मैं सुबह चार बजे उठता हूँ मैं सुबह चार बजे उठता हूँ I get up at 4 o'clock in the morning मैं office जाने से पहले ना लूँगा मैं office जाने से पहले ना लूँगा I will have a bath before going to office I will have a bath before going to office आपका जबाब नहीं You have no match मेरी किस्मत तुमारे हाथ में है मेरी किस्मत तुमारे हाथ में है My fate is in your hand My fate is in your hand हो सकता है कि मैं हो सकता है कि वह बाजार में हो हो सकता है कि वह बाजार में हो He might be in market He might be in market मेरी वजह से आप मुस्कुरा रहे हो I am making you smile यह काम हो जाना चाहिए था This work should have been done यह काम हो जाना चाहिए था This work should have been done उल्टा वो मुझे डाटने लगे उल्टा वो मुझे डाटने लगे He rather started scolding me He rather started scolding me मैं अपनी गलती मानता हूँ I admit my mistake I admit my mistake त्रेशे दुस्तों हमारे आज की sentences बैकि आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक सेर सब्सक्राब कीजेगा और इस सेरीज की और भी वीडियो आप देख सकते हैं Thank you Thank you